इसे बनाने के लिए आपने एक मीटर की ज़रुत होगी सबसे पहले हमें अंधर का इंटर बनाओंगे जिसके लिए फैब्रिक को एक बार फोल्ड करकि दुबार से फोल्ड कर लूगी दो बार fold हम उतना करेंगे जितना हमारे body की ज़रूरत है हम पूरा fold नहीं करेंगे इससे fabric waste होगा अब कोई भी कुर्तिया fold कर ले and armhole जहांपर हमारा खतम हो रहा है वहां के नीचे से हमें रखना होगा क्योंकि हमें यहांपर सिर्फ side की fitting mark करना होगा तो यहांपर मैंने side की fitting mark कर ली हूँ folded side पे गला मैं ले ली हूँ 2 inch का और shoulder यहांपर मैंने ले लिया 3 inch का बीच के हिसे में मैंने 5 inch पे point draw करके इन दोनों को curve shape देते हुए मिला लिया है अब इन सारी marking को हम इस तरीके से cut कर लेंगे अगर आपको कोई भी measurement समझ में ना आए तो आप मुझे comment करके जरूर से पूछे मैं जरूर से आपको reply दूँगी तो इस तरीके से आपने measure करना होगा और यहांपर यह हमारा base तयार हो चुका है top का अब बस हमें lambाई आपने जितनी रखी इनी है मैं यहां पर lambाई जादी ले ली थी इसलिए मैंने lambाई और थोड़ा cut कर लिया है अब इस तरीके से हमारा top तयार हो चुका है बस side की fitting कर लेना होगा नीचे का जो हिस्सा है उसे मोड लेंगे उपर का भी हिस्सा मोड लेंगे और उपर की तरफ पट्टी लगा लेना होगा तो यहां मैंने white color की पट्टी का इस्तमाल किया है आप saturn ribbon या कोई भी घर में भी पट्टी बना सकते है इस तरह की पट्टी को मैं लगा लूँगी पट्टी की लंबाई थी चार इंच की जो मोरने के पाद पट्टी की लंबाई थी आठ इंच की मोरने के पाद चार इंच हो जाएगी इस तरह के से हमारा उपर का टॉप तैयार हो चुका है अब हम उपर की जैकेट प्रेपैर करेंगे जिसके लिए बचवे फैब्रिक से मैंने एक बार इसे फोल्ड कर लिया है का में उपर ऑन इसे फैटि के लिया है मैंने एक इंच का गैप चोड़ते होए आप, मरक कर लिया है गले के लिए लाँ ले रिखा चौटा कि ले रही हूं तीन इंच की चौड़ा ले रही हूं तीन इंच की इन दोनों को भी मिला लूँगी अब इन सारी मरकिंग को हमने कट कर लेना होगा सो यहां पर मैं इससे कट कर लूँगी कट करने के बाद जब आप खोलेंगे तो आगे के हिस्से के बीच के हिस्से में हमें कट कर लेना होगा सो यहां पर मैंने आगे के हिस्से के बीच के हिस्से में कट कर लिया है क्योंकि यह जैकेट पैटन है अब जोड़ लेते हूँ यहां से शुरू करते हूं आल ओवर सर्कल के दुसरे आगे की जैकेट की ओपनिंग तक हमें आपका गुषिदी आपके से बाल कर के दुबारा से फोल्ड कर लें फिर दूबार फोल्ड करने के पाद जो अपका अस्तीन है उसे इस तरीके से रखना होगा मुरा हुआ साइड फोलड एड और सिलाई की आवा भाग ओपन साइड होगा इस तरीके से अस्तीन का उपर का शेप ट्र क्योंकि इसके नीचे भी मैं बहुत ही प्यारा सा लेस फॉर्म करूंगी वही सेम कॉंट्रास्ट ब्लू कलर के फैबरिक के साथ यहां पर आप देख लें मैंने दोनों अस्तीन कट कर चुका है अस्तीन कट हो जाने के बाद अब हम अस्तीन के नीचे एक पैनल लगाएंगे यहां पर जो ब्लू कलर का फैबरिक मैं नीचे की और लगाऊंगी वही सेम ले लूँगे चार इंच की चोड़ाई का फोल्ड करते हुए इस तरीके से छोटी छोटी चुन देते हुए हमें लगाना होगा फोल्ड करते हुए लगाएंगे इससे किनारी भी नहीं मुरना होगा बहुत यह असानी से यह लग जाएगी शुआ आप देखो दोनों अस्तीन के नीचे की और इस तरीके से हमने यह फ्रिल लगा लिया है अब बस इन अस्तीन को हमारे टॉप के साथ जोड लेना होगा टॉप के साथ अस्तीन को जोड़ना भी बहुत आसान है टॉप को खोल ले आप और टॉप को खोल लेने के बाद हमें अस्तीन बस लगा लेनी होगी अस्तीन लग जाने के बाद मैंने नीचे की और भी यह बहुत ही प्यार सा फ्रिल पैटन लगा लिया था जिसके बारे में मैं अलोड़ी आपके साथ शेय किया है इस तरीके से हमारा जैकेट बन गया है बस बीच की किनारी को भी मोर लेना होगा यह हमारा बहुत ही सुन्धर सा जैकेट प्रिपेर होगा है इसे ऐन मीटर फैब्रिक में हमने से बनाया है बहुत ही जादा सुन्धर लग रहा है इसके उपर इसके अंदर नी आप ये टॉप पहने जो मैंने प्रिपेर किया है जिसका भी टुटिरिल में आपके साथ शेय किया है इस तरह का टॉप अंदर की और पहने उपर से जाकेट पहने अगर आप चाहें तो पलाजो पांस पहने डेनिम के साथ पहने बहुत ही सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह के जैकेट टॉप को बनाने के लिए बहुत ही सुंदर लगेगा और बहुत ही क्वेक है इसका प्रोसेस वीडियो पसंद आए दें लाइक करना ना भूले मेरे चैनल को मेरे पीच को जरूर से फॉलो करें और इसे बनाने के लिए कोई भी क थालो से जर बहुत ही सुझाँ बहुत ही सुझाँ भी करना भी कर दो सकते हैं